में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं advertisement writing के बारे में। तो इस advertisement writing में अपन स्पेशली जो लेकर चलने वाले हैं वो है अकोमोडेशन सेल के लिए। तो दोस्तों, अकोमोडेशन की एक, एक कंटिन्यू सीरीज चलने वाली है। इसके लगातार बैक टू बैक आपको तीन वीडियो मिलने वाले हैं, जिसमें अपन सबसे पहले बात करेंगे अकोमोडेशन सेल की, उसके बाद में अपन टू लेट की बात करेंगे और उसके बाद में अपन बात करेंगे परचेज की। तो यानी अगर आपके पास में कोई एक घर है, एक्स्ट्रा घर है मान लो, और उस घर को आप सेल करना चाहते हो और उसके लिए आपको एक advertisement लिखने के लिए बोला जाता है, तो आप किस प्रकार लिखोगे इसके लिए आप देखते हैं। सबसे पहले देखेंगे आपको एग्जाम में किस प्रकार क्वेश्चन दिया हुआ रहेगा। क्वेश्चन आपको देखो यहाँ पे ऐसे दिया हुआ रहेगा, you are Rajkumar, you have an extra house in Ajmer. यानी आप राजकुमार हो, आपके पास में अजमेर में एक एक्स्ट्रा घर है, you want to sell it, आपको उसको बेचना है, आप उसको बेचना चाहते हो। Write an advertisement to be published in the local newspaper of your city, ऐसा कुछ आगे आपको दिया हुआ मिलेगा। यानी आपके पास में एक एक्स्ट्रा घर है अजमेर एरिया में, आप उसे बेचना चाहते हो, इसलिए आपको एक advertisement लिखना है जो भी पब्लिश होगा एक लोकल न्यूज़पेपर में। तो सबसे पहले जैसा कि आपको पता होगा, advertisement में अपन क्या करते हैं, एक बॉक्स बनाते हैं। एक बॉक्स बना करके अपन क्या करेंगे, इसमें कॉलम बनाएंगे ऊपर, और कॉलम में कैपिटल लेटर में आपको लिखना है अकोमोडेशन। ये ध्यान रखना आप, कैपिटल लेटर में आप लिखोगे अकोमोडेशन। फिर उसके बाद में सेल करने के लिए आप शुरुआत करोगे, a very well furnished and newly constructed house is available in Ajmer area. क्या शुरू करोगे, a very well furnished and newly constructed house is available in Ajmer area. उसके बाद लिखोगे the house, the house की जगह आप इट भी लिख सकते हो। The house has two bedrooms, house उस घर में दो बेडरूम्स है, attached with latrine bath, जो कि लेट एंड बाथ से अटैच्ड है। अ मॉड्यूलर किचन, घर में एक मॉड्यूलर किचन है। अ बिग हॉल, एक बड़ा सा हॉल है। घर एयर कंडीशनर है। Car parking area with small garden, घर में कार पार्किंग एरिया भी है, इसके साथ में आपको एक स्मॉल छोटा सा गार्डन मिलेगा। Walking distance from RJS hospital, माने यहाँ पे एक हॉस्पिटल है आरजेएस हॉस्पिटल, उससे थोड़ी सी दूरी पे ये मौजूद है। रेट इसकी कितनी है, पचास लाख। और उसके बाद में यहाँ पे एक और ये चीज मेंशन कर देनी है कि रेट एग्रीमेंट है वो अनिवार्य होगा। उसके बाद में एड्रेस और कॉन्टेक्ट नंबर आपको लिखना है। एड्रेस कोई सा भी आप अपने सूटेबल लिख सकते हो, या अगर क्वेश्चन में दिया हुआ तो आपको मेंशन कर सकते हो। तो देखिए एक बार वापस से आपको लिखना कैसे है। सबसे पहले एक बॉक्स बनाया, बॉक्स बना करके कॉलम बना करके उसमें हेडिंग डाल दी अकोमोडेशन। उसके बाद में आपको लिखना है a very well furnished and newly constructed house is available in Ajmer area. The house has two bedrooms attached with latrine bath, a modular kitchen, a big hall, air conditioner, car parking area with small garden. Walking distance from RJS hospital, rate जिसकी आपने पचास लाख लिखी, और उसके बाद में रेट एग्रीमेंट हो गया। तो भी आप उसमें ये भी आप एक वर्ड ऐड कर सकते हो, रेट एग्रीमेंट मस्ट। और उसके बाद में सूटेबल एड्रेस या फिर क्वेश्चन में जो एड्रेस दिया हुआ है उसको आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये आपको वीडियो समझ में आया होगा। अगर ये वीडियो आपको समझ में आया तो इसको अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए। Thank you. जय।